हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 10th science 1 का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है Gravitation. हम लोग इसके लेक्चर नंबर 6 पे हैं। इसके पहले मैंने आपको 5 लेक्चर्स ऑलरेडी सिखा दिए हैं, जिसमें पेज नंबर 10 तक सब कुछ कवर कर लिया है। अगर नहीं देखा है तो वो देखो, डायरेक्ट लेक्चर 6 देखने आए हो, अपने आप को बॉन्ड मत समझो, हार्ड लगेगा। यहाँ पे ऊपर एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक करो, साइंस 1 के सारे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में आपको अलजेब्रा और ज्योमेट्री के भी सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। शुरू करते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो एक्सप्लेन किया है वो है Free Fall. ये नाम में ही समझ में आ जाता है। Free Fall मतलब मुफ्त में गिरना नहीं। Free Fall का मतलब है सिर्फ फोर्स ऑफ Gravity के इन्फ्लुएंस में मूव करना, और कोई फोर्स नहीं होगा उस पर। तो अगर आपने एक पत्थर फेंका, वो नीचे गिर रहा है, ठीक है, तो वो पत्थर नीचे गिर रहा है सिर्फ Gravity के फोर्स के कारण, ठीक है। रियल लाइफ में आपके एक्चुअल एनवायरनमेंट में ये पॉसिबल नहीं है, बिकॉज जब पत्थर गिर रहा होगा तो अपने एटमॉस्फेयर में एयर है, राइट, तो एयर इसको रेजिस्ट करती है, क्योंकि अगर आप पत्थर फेंको तो कितना कम टाइम लगता है फिर नीचे गिरने में, लेकिन अगर कपड़ा फेंको या कोई फेदर फेंको बर्ड का तो आराम आराम से ऐसे एकदम डोलते डोलते नीचे गिरता है ना, ठीक है। तो दोनों सेम टाइम पे गिरने चाहिए, बिकॉज दोनों सिर्फ Gravitation फोर्स के अंडर मूव कर रहे हैं, लेकिन नहीं गिरते बिकॉज अपना जो एक्चुअल वर्ल्ड है ना उसमें ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि सिर्फ फोर्स ऑफ Gravity में आप मूव कर पाए। देखो ये डेफिनेशन है ना यहाँ पे, whenever an object moves under the influence of the force of gravity alone, it is said to be falling freely. ये इसका आइडियल डेफिनेशन है। ये डेफिनेशन आप इंप्लीमेंट नहीं कर सकते आपके एनवायरनमेंट में। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए आपको एक बड़ी लैब में जाना पड़ेगा जहां पे वैक्यूम क्रिएटेड होगा, ठीक है, क्योंकि वैक्यूम में एयर रेजिस्टेंस नहीं होता। तो चलो शुरू करते हैं ट्राई दिस से। Take a small stone, hold it in your hand. हाथ में पकड़ना है, किसी पे फेंकना नहीं है, ठीक है। Which forces are acting on the stone? अगर आपने आपके हाथ में एक स्टोन पकड़ा है, ठीक है, ये हाथ कहां से आया यार, चलो ऐसे बना देते हैं, और हाथ में एक स्टोन पकड़ा है, तो ये स्टोन पे कौन से कौन से फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं? देखो थोड़ा बड़ा स्टोन होगा तो आपके हाथ में वेट फील होगा। वो वेट क्यों फील हो रहा है? बिकॉज वो स्टोन के ऊपर Gravitation का फोर्स लग रहा है, ठीक है। लेकिन वो हाथ जो है जिसने वो स्टोन पकड़ा है, वो मस्कुलर फोर्स लगा के वो स्टोन को पकड़ के भी रखा है, तो वो भी एक फोर्स एक्ट कर रहा है उसके ऊपर, करेक्ट। आपके हाथ और स्टोन के बीच में फ्रिक्शन भी है, वो भी एक्ट कर रहा है, क्योंकि स्टोन थोड़ा थोड़ा लगता भी है ना अगर रफ होगा तो, ठीक है। तो ये सारे फोर्सेस वो स्टोन पे एक्ट कर रहे हैं। Now release the stone. Release मतलब छोड़ने बोला है, फिर से बोल रहा हूं फेंकना नहीं है किसी के ऊपर। What do you observe? अगर ये स्टोन आपने यहाँ पे छोड़ा, थोड़ा पैर से दूर छोड़ना, नहीं तो लगेगा पैर पे, फिर बोलोगे क्या कर दिया, ठीक है। तो उसको छोड़ा आपने तो क्या होगा? What are the forces acting on the stone after you release it? जैसे ही आपने वो स्टोन को छोड़ा, सबसे पहली चीज आपने ऑब्जर्व करी कि वो स्टोन नीचे गिरा, उड़ा नहीं ऊपर जाके, वो नीचे गिरा। क्यों नीचे गिरा भाई? वो नीचे गिरा बिकॉज फोर्स ऑफ Gravity ने उसको खींचा नीचे, ठीक है, और एंड में जाके वो नीचे गिर गया।
What are the forces acting on the stone after you released it? Honestly speaking उस पर क्या क्या फोर्स है? उसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स तो है ही, करेक्ट, और उसके ऊपर एयर का रेजिस्टेंस भी है। हवा में जो रेजिस्टेंस होता है ना, उसको एयर रेजिस्टेंस बोलते हैं, राइट। आप अगर कार्स के शौकीन है तो आपको पता होगा एरोडायनामिक रेजिस्टेंस बोलते हैं। गाड़ी का शेप हमेशा ऐसे क्यों होता है, स्लोपिंग आगे से, अगर जो फास्ट कार्स होती है, ताकि जो हवा आती है सामने से, जब गाड़ी एकदम स्पीड में जा रही हो तो वो रेजिस्टेंस को बीट कर सके, राइट। वैसे ही स्टोन जब नीचे गिरेगा तो हवा तो है ही ना, वो उसको रेजिस्ट करेगी। अगर आप इस जगह कपड़ा छोड़ो तो कपड़ा धीरे धीरे गिरता है, पेपर भी छोड़ो तो धीरे गिरता है, बिकॉज पेपर का सरफेस एरिया बड़ा होता है और पेपर से वो हवा से पेपर रुक जाता है, ठीक है, धीरे धीरे गिरता है। आया समझ में? तो उसके ऊपर ये फोर्सेस एक्ट करेंगे। We know that the force of gravity due to the earth acts on each and every object. Object choose कर सकता है क्या भाई Gravity मेरे को परेशान मत कर, मेरे साथ हाथ मस्ती नहीं चाहिए? नहीं चूज कर सकता। अगर वो यूनिवर्स में है तो Gravity बोलेगी मैं तो तेरे पे एक्ट करूंगा, जो करना है कर ले, ठीक है। कोई भी दो ऑब्जेक्ट ले लो पूरे यूनिवर्स में, कहीं पे भी, वो दोनों के बीच में फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन होगा, प्लस अर्थ का Gravity भी उसको खींचेगा, अर्थ के ऊपर ऑब्जेक्ट है तो उस पर Gravity का फोर्स लगेगा। When we were holding the stone in our hand, the stone was experiencing this force. इसलिए तो हाथ में वजन लग रहा था ना। अगर स्टोन पे कोई ग्रेविटेशन फोर्स नहीं होता तो इतना वजन नहीं लगता। But it was balanced by a force that we were applying on it in the opposite direction. अगर पत्थर को पकड़ के रखना है, ठीक है, तो आपको एक फोर्स लगाना पड़ता है जो Gravity के अगेंस्ट ऊपर काम करता है, इसलिए आपको ताकत लगती है ना। जब आप डंबल भी उठाते हो, जिम वगैरह जाओगे तो डंबल्स उठाओगे तो आप ऊपर जब भी वजन उठाते हो तो आपको ताकत लगती है उठाने में। क्यों? क्योंकि जब आप उसको ऊपर खींचते हो तो ग्रेविटेशन उसको नीचे खींच रहा होता है, ऑपोजिट। तो ये दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में एक्ट करते हैं, ठीक है। As a result the stone remained at rest, because आप एक फोर्स लगा रहे हो, ग्रेविटेशन एक फोर्स लगा रहा है, दोनों बैलेंस्ड है, इसलिए स्टोन आपके हाथ में रेस्ट कर रहा है। Once we release the stone from our hands, जैसे ही आपने रिलीज किया क्या होगा? आप जो फोर्स लगा रहे थे वो वायरलेस तो है नहीं, वाईफाई नहीं है, वो हाथ से छूटा तो फोर्स लगना बंद हो जाएगा। The only force that acts on it is gravitational force of the earth, ठीक है। एंड ग्रेविटेशनल फोर्स क्या करता है भाई? वो सबको नीचे खींचता है। तो स्टोन क्या करेगा? द स्टोन फॉल्स डाउन, ऊपर नहीं जाएगा, falls down under its influence, ठीक है। डेफिनेशन क्या है? Whenever an object moves under the influence of force of gravity alone, it is said to be falling freely.
Okay, thus the released stone is in a free fall. ये जो गिरना होता है उसको बोलते हैं free fall. In free fall the initial velocity of the object is zero. आपने स्टोन को फेंका नहीं है नीचे, ठीक है, आप नीचे नहीं फेंक रहे उसको, इनिशियल velocity जब आपने उसको सिर्फ छोड़ दिया है, छोड़ा तब स्टार्ट में उसकी velocity क्या होगी भाई? आपने उसको छोड़ा है, उसके पहले क्या था, वो रेस्ट पे था ना, वो आपके हाथ में मस्त आराम कर रहा था, तो उसकी इनिशियल velocity जिसको अपन यू से डिनोट करते हैं, नाइन्थ स्टैंडर्ड के वीडियोस देखे हैं ना, वो है जीरो मीटर्स पर सेकेंड। जब भी free fall में ऑब्जेक्ट गिरा तब उसकी इनिशियल velocity हमेशा जीरो होगी। बट जैसे जैसे वो नीचे जाएगा, उसको कौन खींच रहा है भाई नीचे? उसको ग्रेविटेशनल फोर्स खींच रहा है। कौन से एक्सेलरेशन से खींच रहा है? Acceleration due to gravity. तो जब भी एक्सेलरेशन होता है ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़ते जाती है। इमेजिन करो आप गाड़ी चला रहे हो, आप एक्सेलरेटर पे पैर देते हो तो गाड़ी की स्पीड बढ़ती है ना, वैसे ये स्टोन जब नीचे जाएगा इसके ऊपर अर्थ एक्सेलरेटर दे रहा है एक्सेलरेशन ड्यू टू Gravity से, तो उससे ये स्टोन की स्पीड बढ़ते जाएगी। तो क्या आ रहा है देखो, the initial velocity of the object is zero and goes on increasing due to the acceleration due to gravity of the earth. ठीक है, during free fall the frictional force due to air, air resistance जो मैं बोल रहा था आपको, opposes the motion of the object and a buoyant force also acts on the object. ये buoyant force है ना, जनरली आप लिक्विड्स में देखते हैं, बट एयर में भी buoyant force होता है। जो हॉट एयर बलून्स होते हैं, देखे आपने हॉट एयर बलून्स टीवी पे ऐसे होते हैं, देखो हॉट एयर बलून्स, इसमें कोई इंजन नहीं होता, फायर होती है यहाँ पे, वो फायर इसमें हॉट एयर भरती है और एयर के बॉयंट फोर्स से वो उड़ने लगता है। एक्चुअली हॉट एयर जो होती है वो कूल एयर से हल्की होती है, तो इसके अंदर हॉट एयर होती है और उसके आजू बाजू कूल एयर होती है, तो ये हॉट एयर हल्की होती है इसलिए उड़ने लगता है। ठीक है, एयर के ही फोर्सेस से। ये इसलिए डाला है बिकॉज ये बॉयंट फोर्स का प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम आता है। ये पिक्चर देखी होगी, उसमें बोलता है ना माय बॉय, वैसे ही है ये। ठीक है, तो उस पे frictional force due to air, जिसको एयर रेजिस्टेंस बोलते हैं, and buoyant force also acts on the object, जब भी free fall में कोई ऑब्जेक्ट गिर रहा हो। Thus true free fall is possible only in vacuum. ये क्यों बोला उसने? क्योंकि free fall का डेफिनेशन क्या है, देखो भाई, free fall का डेफिनेशन है when an object moves under the influence of the force of gravity alone. ये वर्ड अलोन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ही आप उसको नॉर्मली फेंकते हो हमारे एनवायरनमेंट में, उसको फ्रिक्शनल फोर्स तो मिलने ही वाला है एयर का, उसको बॉयंट फोर्स भी मिलने वाला है, तो अलोन कहाँ पे हुआ भाई? Gravity के साथ दो दोस्त आ गए, नहीं चाहिए दो दोस्त, अकेले Gravity में होगा तभी free fall बोलते हैं। इसलिए उसने बोला भाई free fall बोल सकते हैं, लेकिन जो ट्रू free fall है वो तो सिर्फ वैक्यूम में पॉसिबल है। वैक्यूम मतलब वैक्यूम क्लीनर नहीं, वैक्यूम मतलब जहां पे एटमॉस्फेयर एयर कुछ ना हो। ठीक है, आपको एक वीडियो दिया है आगे, उसमें पता चलेगा कि वैक्यूम क्या होता है।
For a freely falling object the velocity on reaching the earth and the time taken for it can be calculated by using Newton's equation of motion. जो हमने ऑलरेडी 9th standard में पढ़े हैं, वो इक्वेशंस यूज करके आप हमेशा फ्रीली फॉलिंग ऑब्जेक्ट का velocity निकाल सकते हो, टाइम निकाल सकते हो, अगर कुछ और डेटा दिया हो तो डिस्टेंस निकाल सकते हो। For free fall the initial velocity u equal to 0, ये हमने पहले भी देख लिया है। जब भी पत्थर हाथ से छूटा स्टार्ट में, उसको आपने छोड़ा तो फेंका नहीं है ना, सिर्फ छोड़ा है, तो उसकी इनिशियल velocity क्या होगी, 0 metres per second. And the acceleration, वो सिर्फ Gravity के अंदर मूव हो रहा है, तो एक्सेलरेशन क्या होगा, g, acceleration due to gravity. Thus we can write the equations as, ये फालतू में टाइम पास करने के लिए तीन इक्वेशन लिखे हैं, चलो बता देता हूं कैसे आए हैं। ये थे न्यूटन के तीन इक्वेशन। अभी इसमें स्टार्टिंग में ही बोला है कि भाई u 0 है, ठीक है, इनिशियल velocity u होती है, फाइनल velocity v होती है, a मतलब एक्सेलरेशन होता है, टाइम मतलब t होता है, s मतलब डिस्प्लेसमेंट होता है, बट आप डिस्टेंस भी कभी-कभी कंसिडर कर सकते हैं हमारे केसेस में, बिकॉज लोग डिस्टेंस लिख देते हैं, ठीक है। तो ये सारे टर्म समझ गए। अब इसमें बोला है कि free fall में, free fall में हमेशा u 0 मीटर्स पर सेकेंड होता है। तो u अगर 0 है तो ये तो गया, तो सब जगह से मैं u यहां से इरेज कर सकता हूं। इधर u t के साथ है, 0 को टाइम भले 100 सेकेंड हो, 100 हो 1000 हो, किससे भी मल्टीप्लाई करूं 0 ही आएगा ना, तो ये भी गया। सिमिलरली u स्क्वायर, 0 का स्क्वायर भी 0 होता है, ये प्लस हटा के कोई फायदा नहीं है प्लस रख के, ठीक है। अब उसने बोला कि जब ऑब्जेक्ट फ्रीली गिरता है तो वो तो Gravity में ही गिरता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू Gravity क्या होता है, जी, तो एक्सेलरेशन क्या हुआ, जी, तो ये ए के जगह पर हर जगह हम जी डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा जी टी, ये जी टी स्क्वायर, ये टू जी एस, तो यही इक्वेशन उसने दिए हुए हैं। फिर भी आप हमेशा फुल इक्वेशन लिखेंगे, ऐसे directly v equal to G T नहीं लिखेंगे। क्यों दिया है पता नहीं बॉक्स में, उसको मन हुआ रहेगा देने का इसलिए दे दिया है यहाँ पे। तो ये तीन इक्वेशन वहां से लेकर आया, ठीक है। For calculating the motion of an object thrown upwards, acceleration is negative. ये जो पैराग्राफ है ना, ये पैराग्राफ मैं पीछे दो एग्जाम्पल्स कराऊंगा उसमें समझाऊंगा। अभी पैराग्राफ पढ़ोगे ना तो आपको लगेगा और ये क्या दे दिया है, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव माइनस साइन है, नेगेटिव एक्सेलरेशन है, आपको देख के डर लगने वाला है, बिकॉज नेगेटिव नंबर से डरते ही हैं सब, ठीक है। तो ये पैराग्राफ देख के टेंशन मत लो, प्रॉब्लम्स में यूज करना है आपको, मैं वहां पे आपको सिखा दूंगा कि जी पॉजिटिव कैसे लेना होता है और नेगेटिव कैसे लेना होता है, ठीक है। The moon and the artificial satellites are moving only under the influence of the gravitational field of Earth. Thus they are in free fall. ठीक है, जहां पे मून है और जहां पे ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स है वहां पे एटमॉस्फेयर है ही नहीं, अपना एयर नहीं है, इसलिए तो अपने को ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाना पड़ता है, मास्क सब कुछ पहनना पड़ता है ना हेलमेट के साथ, क्योंकि वहां पे एयर नहीं है। तो जहां पे एयर नहीं हो वहां पे एयर का रेजिस्टेंस नहीं होगा, ठीक है, और बॉयंट फोर्स भी नहीं होगा, तो वहां पे तो सिर्फ Gravity में मूव हो रही है चीजें, ठीक है। तो वहां पे अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो वो हमेशा कैसा है, they are in free fall. तो ऐसा सोच रहे हो मून गिर क्यों नहीं जाता, मैंने बताया था ना मून क्यों नहीं गिरता, नहीं याद है तो इसके पहले के लेक्चर्स देखो। मून एंड आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स में भी ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करता है, बट वो गिरते नहीं है, उनकी एक velocity होती है, सेंट्रीपिटल फोर्स, मैंने सब कुछ आपको एक्सप्लेन किया था। आगे के लेक्चर्स देखने हैं उसके लिए, ठीक है। ये पैराग्राफ का टेंशन मत लो क्योंकि ये छोड़ नहीं सकते आप, ये करना ही पड़ेगा, बिकॉज जब प्रॉब्लम्स आएंगे ना, न्यूमेरिकल Solved Examples या पीछे क्वेश्चंस, उसमें यूज होने ही वाला है, तो इसका टेंशन मत लो, ऐसे मत सोचो मैं सिखा नहीं रहा, बट प्रॉब्लम्स में अच्छे से समझेगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं डू यू नो पे। The value of G is the same for all objects at a given place on earth. ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है क्योंकि G का फॉर्मूला क्या है, G का फॉर्मूला है G M upon R square. ये G कांस्टेंट है, ये मास ऑफ अर्थ है, ये distance of the object from centre of the earth है। ये कोई भी ऑब्जेक्ट के लिए दिख रहा है, कहीं पे भी डिपेंडेंट नहीं है मास पे, वो ऑब्जेक्ट के मास पे डिपेंडेंट नहीं है। तो G की वैल्यू जो है वो सेम है for all objects at a given place on the earth. G भेदभाव नहीं करता, G बहुत अच्छा बच्चा है। Thus any two objects irrespective of their masses or any other properties when dropped from the same height and falling freely will reach the earth at the same time. ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है बिकॉज ये एक्चुअल लाइफ में होता नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं होता? बिकॉज एक्चुअल लाइफ में एयर रेजिस्टेंस होता है, बॉयंट फोर्स होता है, तो ये काम नहीं करता। अगर आपने एक, एक किलो का मेटल बॉल है वो फेंका और एक किलो का फेदर फेंका, यार फेदर एक किलो का नहीं है, छोटा सा ही है, वो फेदर फेंका तो दोनों सेम टाइम पे नहीं गिरेंगे बिकॉज फेदर है ना ऐसे मस्त डोलते डोलते गिरेगा और मेटल बॉल थर्ड करके नीचे से गिर जाएगा, ठीक है। पर क्या बोल रहा है पढ़ लेते हैं। Galileo is said to have performed an experiment around 1590। कितने साल पहले यार, हम यहाँ इंस्टाग्राम रील से ऊपर नहीं आ रहे हैं, गैलीलियो तभी एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहा था, इंटरनेट नहीं था ना तभी, इसलिए उसके पास और कुछ काम नहीं था, इसलिए देखो उसने कितना कुछ डिस्कवर कर लिया। In the Italian city of Pisa, याद है पीसा सुना होगा, लीनिंग टावर ऑफ पीसा करके एक मॉन्यूमेंट है बहुत famous. He dropped two spheres of different masses from the leaning tower of Pisa. लो इस पे ही चढ़ गया वो, लीनिंग टावर ऑफ पीसा पे चढ़ के दो स्फीयर ड्रॉप किए डिफरेंट मासेस के, to demonstrate that both spheres reach the ground at the same time. अभी दोनों स्फीयर्स हैं, ठीक है, एक छोटा एक बड़ा, उसने दोनों फेंक दिए ऊपर से, फेदर नहीं है, ठीक है। तो क्या हुआ इसमें, उसने डेमोन्स्ट्रेट किया कि दोनों सेम टाइम पे गिरते हैं। आपको समझ आएगा आगे कि सारी कंडीशंस मीट होनी चाहिए इसमें। When we drop a feather and a heavy stone at the same time from a height, they do not reach the earth at the same time. Actually same time पे रीच करने चाहिए बट नहीं रीच करते। क्यों? बिकॉज अर्थ पे जब भी कोई ऑब्जेक्ट free fall में गिरता है तो वो सिर्फ Gravity के थ्रू नहीं गिरता, उसके ऊपर और भी फोर्सेस एक्ट करते हैं। कौन से forces? The feather experiences a buoyant force and a frictional force due to air. ठीक है, इसलिए बोला ना ऐसे धीरे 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 गिरता है बिकॉज नीचे की हवा जो है उसको रोक रही है, ठीक है।
The buoyant, ये कहां लिखा हुआ है, and therefore floats and reaches the ground slowly. Feather आराम आराम से रीच करता है। आपके यहाँ पे बहुत सारे पिजन्स होंगे ना, कबूतर होंगे, तो उसके जो छोटे छोटे फेदर होते हैं गलती से घर में आते होंगे तो आराम एकदम हवा में उड़ उड़ के धीरे धीरे नीचे गिरते हैं वो, बिकॉज उस पर भी बॉयंट फोर्स लगता है। ठीक है, the buoyant and frictional forces on the stone are much less because एक तो स्फेरिकल है, बहुत हैवी है, उसका सरफेस एरिया बहुत बड़ा नहीं है, फेदर में बहुत चांस होता है बॉयंट फोर्स का। Then the weight of the stone and does not affect the speed of the stone much because stone heavy है। Recently scientist perform this experiment in vacuum. Experiment कहां परफॉर्म किया? वैक्यूम में। वैक्यूम में कोई एयर नहीं, कोई रेजिस्टेंस नहीं, कोई बॉयंट फोर्स नहीं। And showed that the feather and stone indeed reach the earth at the same time. ठीक है, फेदर एंड स्टोन, उन लोगों ने मेटल बॉल यूज किया और फेदर यूज किया। ये जो लिंक दिया हुआ है ना बच्चों, थोड़ा बड़ा लिंक है, कॉपी करने में डिफिकल्टी होगी मुझे पता है, लेकिन वीडियो देखो जाके, बहुत ही ब्यूटीफुल वीडियो है। नासा की फैसिलिटी यूज कर रही है वैक्यूम की, और वहां पे स्टोन और फेदर पहले बिना वैक्यूम के गिराया, दिखाने के लिए कि फेदर को टाइम लगता है, और फिर वैक्यूम में गिराया, तब एग्जैक्ट सेम टाइम पे स्टोन एंड फेदर नीचे गिरता है, एग्जैक्ट सेम टाइम। ठीक है, बहुत ही अच्छी वीडियो है, जाके देखो ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आए कि वैक्यूम में कैसे होता है, Free Fall में सबकी velocity सेम हो जाती है जब नीचे गिरते हैं। मेटल बॉल हो, फेदर हो, पेपर प्लेन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सब सेम टाइम पे नीचे गिरते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट पेज के Solved Examples पे। अच्छा, मुझे बहुत कमेंट्स आ रहे हैं जिनको वर्ड प्रॉब्लम्स यहाँ पे numericals डिफिकल्ट लग रहे हैं। भाई तुमको डिफिकल्ट लग रहे हैं बिकॉज ये प्रॉब्लम्स डिफिकल्ट हैं। डिफिकल्ट क्यों है? बिकॉज आप ऐसे प्रॉब्लम्स पहली बार सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, जब भी कुछ नया करोगे हमेशा डिफिकल्ट लगेगा। अभी डरो मत, ऐसे मत सोचो ऑप्शन में छोड़ देता हूँ। ठीक है, है चलो वेटेज इसका इतना ज्यादा नहीं है, ऐसा भी आपको कोई बोल देगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि अभी आप शुरू कर रहे हो तब से इसको ओमिट मत करो। ठीक है, आप प्रैक्टिस करोगे ये भी इजी हो जाएगा, और मैं बहुत कोशिश कर रहा हूं आपके लिए इजी बनाने की। ठीक है, तो हो जाएगा, टेंशन मत लो, ध्यान दो और बार बार प्रैक्टिस करो, आ जाएगा। Example 1 पे आते हैं। Example 1 में क्या बोल रहा है देखो, an iron ball of mass 3 kg is released from a height of 125 meter. एक ऊपर हाइट है 125 मीटर्स की, ठीक है, उसके ऊपर से यहां से iron ball को छोड़ दिया। छोड़ दिया मतलब क्या हुआ भाई, उसको जस्ट छोड़ा है वहां से, तो उसकी इनिशियल velocity होगी 0 meters per second and falls freely to the ground. Free fall है, ठीक है, आपको एयर रेजिस्टेंस वो सब इमेजिन नहीं करना है, ओके।
Assuming that the value of g is 10 meters per second square, ये बहुत अच्छा काम किया इन्होंने। G की वैल्यू 10 दे दी ताकि जो आपके कैलकुलेशन है वो सिंपल हो जाए। अगर इसके जगह पे 9.8 देते तो कैलकुलेशन में थोड़ा प्रॉब्लम आता, डिफिकल्ट नहीं होता लेकिन थोड़ा टाइम लगता। क्या कैलकुलेट करना है? Time taken by the ball to reach the ground. क्या बोला? 3 किलो का बॉल यहाँ पे पकड़ के रखा था, छोड़ दिया और वो 125 मीटर की हाइट से छोड़ा, ठीक है, यहाँ पे आके गिर गया। यहाँ से लेके यहाँ तक पहुँचने में उसको टाइम कितना लगेगा, ये पहला सवाल है। Velocity of the ball on reaching the ground, जब यहाँ पे पहुँचा, गिरा जमीन पर, तब उसकी velocity क्या है? स्टार्ट में यहाँ पे जब छोड़ा था तब इनिशियल velocity 0 थी, अब फाइनल यहाँ पे पहुँच गया तो उसकी velocity क्या है? Height of the ball at half the time it takes to reach the ground. Half the time, पहला, पहले इक्वेशन में पहले आप टाइम निकालोगे, उसका हाफ निकालोगे, ठीक है। लेट्स से इसको यहाँ पहुँचने के लिए 100 सेकंड लगता है, तो 100 का हाफ कितना होता है? 50। तो 50 सेकंड पर वो बोल रहा है height of the ball find करो। जब 50 सेकंड हुए होंगे तब कितना टाइम होगा, ठीक है। ऐसे मत सोचो अरे हाफ द टाइम मतलब तो ये जितना डिस्टेंस है उसका आधा कर देंगे, ऐसे नहीं है। ये जो बॉल है ये एक्सेलरेशन में नीचे जा रहा है, इसकी स्पीड 0 से शुरू हो रही है लेकिन धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, इसलिए जो पहले सेकंड में डिस्टेंस कवर करेगा ना, हो सकता है इतना सा ही गिरे, लेकिन दूसरे सेकंड में और ज्यादा गिरेगा, तीसरे में और ज्यादा, चौथे में और ज्यादा, डिस्टेंस बढ़ता जाएगा और ये और तेजी से नीचे जाएगा बिकॉज इस पे एक्सेलरेशन लग रहा है, ठीक है। तो ये होशियार बन के थर्ड में सीधा डिस्टेंस का हाफ मत कर देना, ठीक है। चलो ये अपन सॉल्व करते हैं अलग से, बिकॉज यहाँ पे ये लोग है ना बहुत शॉर्ट में करते हैं और कैलकुलेशंस डिफिकल्ट लगता है उससे। तो यहाँ पे मैंने साइड में डायग्राम बनाया है, आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन कभी भी आप डायग्राम इमेजिन करेंगे ना तो आपका प्रॉब्लम जो है वो अच्छा चांस है राइट होगा। तो अगर डायग्राम बनाने का टाइम है तो बना लेना चाहिए, एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेंगे उसके। 3 किलो का बॉल है तो एम हो गया 3 के जी मास, डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया उसने 125 मीटर्स, तो एस हो गया 125 metres. Initial velocity of the ball, free fall है, बॉल यहाँ पे चुपचाप पड़ा था फिर उसको छोड़ दिया, तो स्टार्ट में तो उसकी velocity 0 होगी, तो u equal to 0 metres per second. And acceleration जो है a, it is nothing but g, acceleration to gravity, जिसकी वैल्यू दी है 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अभी प्लस माइनस का टेंशन मत लो, ये क्वेश्चन में वो नहीं आने वाला। तो यहाँ से बॉल छोड़ा, इनिशियल velocity देखो 0 है, acceleration 10 metres per second square है, एस जो है यहाँ से लेके यहाँ तक 125 मीटर्स है। आपको फाइंड क्या करना है पहले क्वेश्चन में, टाइम। अब आपके पास यू है, ए है, एस है, कौन सा ऐसा इक्वेशन है जो आप यूज करेंगे तो आपको टी मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल है ये, S equal to U T plus half A T square में आपके पास एस है, आपके पास u है, देखो यहाँ पे आपके पास a है, है नहीं क्या सिर्फ t। तो एक इक्वेशन में एक अननोन हुआ तो आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो ये इक्वेशन लिख के सॉल्व करते हैं सेकंड वाला। तो सबसे पहले लिखेंगे Newton second equation of motion gives us, क्या है भाई, s equal to U T plus half A T square. अब यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, s कितना है 125 मीटर्स, तो यहाँ पे लिख दिया देयरफॉर s के जगह पे 125। U कितना है, u है 0, तो u के जगह पे लिख दिया 0। t हमको पता नहीं तो t के जगह पे लिख दिया t, प्लस फिर हाफ इंटू a, a क्या है 10, तो a के जगह पे लिख दिया 10 और t स्क्वायर नहीं पता तो t स्क्वायर ऐसे लिख दिया। हाफ ए टी स्क्वायर का मतलब half into A into T square होता है। अब इसको सॉल्व करते हैं, देखो यहाँ पे कट होगा, ये हो जाएगा टू वन ज़ार टू, टू फाइव ज़ार टेन, फाइव टी स्क्वायर बन जाएगा ना। तो यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव है, वो तो ऐसे ही रहेगा, इस जीरो को टी से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो हो जाएगा गायब, बचेगा इधर सिर्फ फाइव टी स्क्वायर। तो यहाँ पे लिख दिया equal to five T square. अब मुझे टी स्क्वायर चाहिए तो मैं अलग से टी स्क्वायर इधर लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिख दिया टी स्क्वायर और टी स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, ये फाइव को इधर नीचे भेज दो, one twenty five divide by five, ये फाइव ऐसे गायब, फाइव वन ज़ार फाइव टू ज़ार टेन, टू बचा, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, तो टी स्क्वायर आ जाएगा आपको ट्वेंटी फाइव। आपको टी स्क्वायर नहीं चाहिए, आपको टी चाहिए, तो क्या करने का, दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेने का, स्क्वायर रूट नहीं स्क्वायर रूट, ये स्क्वायर और ये छतरी cancel, square root of twenty five कितना होता है फाइव, तो टी की वैल्यू क्या आ गई फाइव सेकेंड्स, खत्म। अगर तीन किलो का बॉल यहां से फेंका और वो 125 मीटर नीचे आके गिरा सिर्फ एक्सेलरेशन ड्यू टू Gravity से, तो उसको पूरा यहां से यहां तक पहुंचने को कितना टाइम लगेगा, फाइव सेकेंड्स। आया समझ में? वीडियो पॉज करके फटाफट से कॉपी करो, कोई डाउट है तो कमेंट में मुझे जल्दी से पूछो अभी। डन। सेकंड क्वेश्चन पे जाते हैं, इसके फर्स्ट वाला हमने सॉल्व कर लिया। सेकंड क्वेश्चन में दिया है velocity of the ball on reaching the ground. जब वो बॉल ग्राउंड पहुंच गया, पहले पूछा ग्राउंड पहुंचने में टाइम कितना लगा, अब बोल रहा है अब तुमने टाइम निकाल लिया, अब मुझे बताओ कि वो नीचे जब गिरा तो क्या velocity के साथ गिर रहा है, ठीक है। तो ये फाइंड करना भी काफी इजी है। देखो हमारे पास क्या क्या डेटा है, हमारे पास ये डेटा है कि टोटल ऊपर से नीचे गिरने में एस वन ट्वेंटी फाइव मीटर है, इनिशियल velocity हमको पता है जीरो है, ए और जी या ए बोल लो ten metres per second square है। हमको फाइंड क्या करना है अभी, टी हमने फाइंड कर लिया फर्स्ट केस में, velocity फाइंड करना है। तो आपको ऐसा इक्वेशन चाहिए जिसमें आपको v आना चाहिए, ठीक है। तो पहले इक्वेशन में v equal to U plus A T है, मैं पहला इक्वेशन यूज कर सकता हूं क्या? मेरे पास u है, हाँ है, मेरे पास a है, हाँ है, मेरे पास t है, यस t मैंने अभी फाइंड किया, यहां से यहां तक पहुंचने में t फाइव सेकेंड्स है। तो ये इक्वेशन में मुझे तीनों मिल जाते हैं, तो v तो मैं कैलकुलेट कर ही सकता हूं। तो मैं क्या लिखता हूं यहाँ पे, मैं लिख देता हूं according to Newton's first equation of motion. क्या है first equation? V equal to U plus A T. अब v equal to find करना है, u क्या है, इनिशियल velocity हमको पता है, बॉल free fall से गिरा है, जीरो है, प्लस a कितना है, a अपने को पता है टेन है, तो हमने लिख दिया टेन, t है अपना फाइव, तो लिख दिया इंटू फाइव। ये जीरो तो गया, टेन इंटू फाइव कितना होता है, टेन इंटू फाइव होता है फिफ्टी। क्या है ये velocity, velocity का यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। तो पता चल गया कि बॉल जब ऊपर से नीचे गिरा तो उसको पहुंचने में पांच सेकेंड लगे, और वो टोटल क्या velocity से गिरा वहां पे, फिफ्टी मीटर्स पर सेकेंड की velocity से गिरा। ठीक है, टोटल नहीं, वो फिफ्टी मीटर पर सेकेंड की velocity से नीचे गिरा। आया समझ में? तो यहाँ पे आंसर लिख दिया, the velocity of the ball on reaching the ground is fifty metres per second. Done. अब थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट में वो बोल रहा है the height of the ball at half the time it takes to reach the ground. ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसमें बहुत हीरो लोग हीरोइन लोग क्या करेंगे, बोलेंगे अरे 125 मीटर पूरा हाइट है, आधा टाइम में आधा डिस्टेंस कवर होगा, 125 का आधा करेंगे तो मस्त यहाँ पे एक आंसर आ जाएगा। कितना आता है भाई, 62.5। तो टीचर बोलेगी ओके जीरो था इनिशियल velocity, आपको जीरो के आधे मार्क्स दूंगी, जीरो का आधा कितना होता है, जीरो। आया समझ में? हीरो नहीं बनना। ये बॉल जो है ये एक्सेलरेशन के साथ जा रहा है, जब एक्सेलरेशन के साथ वो जाएगा तो उसकी स्पीड बढ़ती रहेगी। ठीक है, तो जब स्पीड बढ़ेगी तो डिस्टेंस जो कवर होगा वो भी चेंज होता रहेगा। ओके, तो ये हाइट हम फॉर्मूला निकाल के ही करेंगे, इसमें थोड़ा ट्रिकी लगेगा बट हम समझ लेंगे, आ जाएगा आपको। ठीक है, चलो देखते हैं डायग्राम में कैसे आता है ये। तो बॉल यहां पे था, ठीक है, और वो नीचे गिर रहा है। ये क्या पूछ रहा है, कब आपको फाइंड करना है इसका डिस्टेंस या इसकी हाइट। ये यहां से आधे टाइम में, मतलब पूरा टाइम उसको जो पहुंचने को लगा, अभी हमको पता है कि उसको टोटल फाइव सेकेंड्स लग रहा है, तो हाफ टाइम पे फाइव सेकेंड्स का हाफ मतलब फाइव अपॉन टू, उसका आधा करेंगे तो डिवाइड बाय टू करना पड़ता है ना, which is two point five. Assume करो कि टू पॉइंट फाइव सेकेंड पे बॉल यहां पे पहुंची है, तो वो आपको पूछ रहे हैं कि आपको उसकी हाइट फाइंड करनी है, ये वाली। ठीक है, direct Newton's laws of motion से आप ये हाइट नहीं फाइंड कर सकते। आप फाइंड कर सकते हैं कि बॉल ने यहां से यहां पहुंचने में कितना डिस्टेंस कवर किया। ठीक है, अगर वो डिस्टेंस आपको पता चल गया, उसके बाद आप ये टोटल हाइट आपको पता है वन ट्वेंटी फाइव है, अगर आपको ये पता चल गया तो वन ट्वेंटी फाइव में से ये माइनस कर लोगे तो पता चल जाएगा।
देखो बच्चों, बॉल यहाँ से छोड़ी, यहाँ तक पहुँची, बस वहीं तक आपको फाइंड करना है। तो न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन उसी चीज के बारे में इंफॉर्मेशन देंगे जो मोशन हो रहा है, राइट, जो मोशन यहाँ से यहाँ हो रहा है। आप ऐसे मत सोचो कि डिस्टेंस डायरेक्टली यहाँ से यहाँ का आपको मिल जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का मोशन हुआ ही नहीं है अब तक, ठीक है, होगा तब वो भी निकाल लेंगे, लेकिन अभी बॉल यहाँ तक पहुँची, आपको ये वाला डिस्टेंस निकालना है। तो इसको हम लोग ले लेते हैं डी, ठीक है, और हमको ये हाइट फाइंड करनी है, ठीक है, वो तो दिया नहीं तो उसको हम लोग ले लेते हैं एच। आया समझ में? अब ये बॉल जब शुरू हुआ तब u equal to zero metres per second, क्योंकि Free Fall में से बॉडी स्टार्ट हो रही है तो उसकी इनिशियल velocity जीरो होगी। एक्सेलरेशन अभी भी ये Gravity के अंडर मूव कर रहा है तो acceleration 10 metres per second square ही होगा। यहाँ तक पहुँचने में उसको टाइम कितना लगा? टोटल टाइम जो लग रहा था उसका हाफ, मतलब अपॉन टू। तो हमको पता है फर्स्ट क्वेश्चन में इसमें हमने निकाला कि टी फाइव सेकेंड्स है, तो आधे टाइम मतलब five divide by two which is two point five seconds, ठीक है। तो हमारे पास क्या क्या है? हमारे पास टाइम है, हमारे पास एक्सेलरेशन है, हमारे पास यू है, ओके। हमको फाइंड क्या करना है? हमको ये डिस्टेंस फाइंड करना है ना। S equal to U T plus half A T square में हमारे पास यू भी है, हमारे पास ए भी है, हमारे पास टाइम भी है, सब कुछ मिल गया इधर। ये एस क्या है? ये डिस्टेंस जो हमने डी लिया हुआ है यहाँ, ठीक है। तो ये second equation of motion use करके हम इजीली इसको फाइंड कर सकते हैं। तो पहले हम लेबल कर देते हैं थर्ड में कि हाफ टाइम मतलब क्या भाई? हाफ टाइम मतलब जो भी टाइम है divide by two, total time जो लग रहा था ऊपर से नीचे आने में फाइव डिवाइड बाय टू होता है टू पॉइंट फाइव सेकेंड्स, करेक्ट। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, डिस्टेंस कवर्ड बाय बॉल जो है उसको डी मीटर्स ले लेंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक जब बॉल पहुँचा उसको डी लेंगे। याद रखना बच्चों, आप ये ही कैलकुलेट कर सकते हो यहाँ तक का, बॉल यहाँ ही पहुँचा है, यहाँ नहीं पहुँचा अब तक। हाफ टाइम पे क्या हो रहा है वो निकालना है, ठीक है। तो हमने ले लिया डी मीटर्स। अब हमने ले लिया न्यूटन का सेकेंड इक्वेशन। क्यों? बिकॉज न्यूटन के सेकेंड इक्वेशन में जो वेरिएबल्स है वो सारे हैं हमारे पास। देखो यहाँ पे s equal to U T plus half A T square में हमारे पास टी है, हमको पता है यू जीरो है, ए टेन है, इजीली हम कैलकुलेट कर सकते हैं। और एस को हमने ले लिया है डी, डिस्टेंस माने ये डी, ठीक है। तो हम लोग लेबल करते हैं, इसके जगह पे डी लिख देंगे, एस के जगह पे यू है अपना जीरो, टी है अपना टू पॉइंट फाइव, कोई फर्क नहीं पड़ता because zero into two point five zero आने वाला है, फिर भी लेबल राइट करना पड़ेगा। अगर इधर गलती से फाइव लिख दिया मार्क्स कट जाएँगे। Plus half into A, A कितना है अपना टेन, टी कितना है अपना फिर से टू पॉइंट फाइव, तो टी के जगह पे टू पॉइंट फाइव, स्क्वायर के जगह पे स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद हम कैलकुलेट करेंगे कि टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर क्या होता है। देखो यहाँ पे स्क्वायर मतलब two point five into two point five, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करके मैंने आपको बता दिया सिक्स ट्वेंटी फाइव। यार ये डेसिमल को मत देखो, twenty five into twenty five six twenty five होता है, और डेसिमल के बाद टोटल एक डिजिट, यहाँ पे दो, टोटल दो डिजिट, तो यहाँ पे भी डेसिमल के बाद दो डिजिट, तो डेसिमल इधर आना चाहिए।
ठीक है। अब यहाँ देखो टू वन जार टू फाइव जार, ओके। तो नेक्स्ट स्टेप में ये तो जीरो आएगा, प्लस फाइव इंटू ये क्या है, ये है सिक्स पॉइंट टू फाइव, ओके। तो हम लोग नेक्स्ट स्टेप में लिख देंगे फाइव इंटू सिक्स पॉइंट, ये तो गायब हो गया ना, जीरो हो गया, ये टू यहाँ पे बचा फाइव इंटू दिस, ये हमने सिक्स पॉइंट टू फाइव लिख दिया। अब five into six point two five भी रफ में करके बता रहा हूँ यहाँ पे, तो वो आता है thirty one point two five metres. बहुत ही सिंपल, देखो फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव टू कैरी, एकदम आराम से करके बताया यहाँ पे आपको। तो ये इसमें प्रॉब्लम क्या है पता है, सीधा आप ये आंसर लिख दोगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे फिर, क्योंकि ये तो distance covered by the ball है। उसने क्या पूछा था क्वेश्चन में, उसने पूछा था आपसे the height of the ball at half the time. Height पूछा है, नीचे से ऊपर जहां पे बॉल पहुंचा है वहां तक का हाइट। तो हमको तो ये मिला है, हमको चाहिए क्या, ये एच। अब देखो बच्चों ये टोटल वन ट्वेंटी फाइव है, ये डी हमने निकाल लिया थर्टी वन पॉइंट टू फाइव, तो ये टोटल में से इतना माइनस कर दूंगा पूरा तो बचेगा एच ना। तो एच आपको क्या आएगा, वन ट्वेंटी फाइव में से डी माइनस, मतलब वन ट्वेंटी फाइव में से thirty one point two five minus कर देंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे the height of the ball at half time is one twenty five minus thirty one point two five, minus करके आता है नाइन्टी थ्री पॉइंट सेवन फाइव। चाहिए तो यहाँ पे माइनस करके बताता हूँ आपको, वन ट्वेंटी फाइव में से माइनस करो थर्टी वन पॉइंट टू फाइव, यहाँ पे कुछ नहीं तो जीरो जीरो ले लेते हैं, माइनस, ठीक है। कैसे होगा माइनस फाइव बनेगा फोर, ये बनेगा ten, nine, ten, ten minus five five, nine minus two seven, four minus one three, ये जीरो, ये बनेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस थ्री हो जाएगा नाइन, तो बचा नाइन्टी थ्री पॉइंट सेवन फाइव, वो यहाँ पे आ गया ninety three point seven five metres. आया समझ में? ये क्वेश्चन में ये वाला स्टेप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ऐसे आपको बहुत जगह क्वेश्चंस आएंगे, आपको लगेगा पूछा कुछ है और आप निकालेंगे कुछ और। आपको डिस्टेंस नहीं निकालना था जो बॉल ने कवर किया, आपको निकालना था बॉल कितनी हाइट पे है भाई अभी, ओके। तो ये फिगर जब देखोगे ना तो ये फिगर में आप अच्छे से इमेजिन कर पाओगे। तो ये क्वेश्चन हमारा हो गया, पार्ट बाय पार्ट कॉपी कर लो। ये इसका फर्स्ट पार्ट है, डायग्राम देखो यहाँ पे मैंने बना दिया है, हो सके तो डायग्राम बनाओ यार, थोड़ा क्लियर हो जाता है, ठीक है। अब ये सेकंड पार्ट कॉपी कर लो फटाफट से। मैं सारे calculations रफ में बता रहा हूं, आप रफ वर्क करके ऐसे लेबल कर दो यहाँ पे और वहां पे कर लो रफ के कैलकुलेशन। ये आ गया आपका थर्ड पार्ट, आया समझ में? ये पूरा क्वेश्चन यहाँ पे है, देखो एक बार इसका भी पॉज करके कॉपी कर लो अच्छे से क्या क्या लिखा है। ऐसा लग रहा होगा इजी है, बाद में हो जाएगा, बाद में नहीं होगा, अभी के अभी करो, नहीं तो कंफ्यूज होगा, ठीक है।
डन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट एग्जांपल में दिया है a tennis ball is thrown up and reaches a height of 4.05 meters before coming down. उसको tennis ball को ऊपर फेंका, पता तो है नीचे तो आने ही वाला है। आपने बॉल से कभी भी खेला है या कोई भी चीज ऊपर ऐसे उछाली हो, जनरली लोग कीज उछालते हैं ना, तो आपने ऐसे उसको ऊपर फेंका तो आफ्टर पॉइंट वो फास्ट जाएगा, स्लो होते जाएगा, होते जाएगा, होते जाएगा, एक पॉइंट पे पहुंच के वो रुक जाएगा। एक माइक्रो सेकेंड जो भी है थोड़े टाइम के लिए वहां पे वो रुकेगा, फिर वो गिरना चालू होगा, राइट। वो रुक के वहां पे सेल्फी वेल्फी नहीं खींचेगा खुद की, बट वो ऊपर जाना बंद करेगा, फिर वहां से रुक के नीचे आना शुरू करेगा, करेक्ट। तो यहाँ पे tennis ball फेंका ऊपर, ये मोशन समझना जरूरी है, मैं जो बोल रहा हूँ ना ये ऊपर से नीचे, ये समझना जरूरी है, इसलिए टाइम ले रहा हूँ। फेंका ऊपर जाके, ऐसे इमेजिन करो वो वही लाइन में नीचे वापस आ रहा है, तो 4.05 मीटर की हाइट पे वो गया, यहां से बॉल फेंका, इधर तक पहुंचा 4.05 मीटर पे, फिर से वो नीचे आने लगा और यहां पे आके गिर गया। ओके, उसने पूछा है what was its initial velocity. अब मुझे एक बात बताओ, स्टार्ट में जब उसको फेंकोगे तो कुछ एक velocity से फेंकोगे, तो वो तो आपको फाइंड करना पड़ेगा, लेकिन आप उसकी फाइनल velocity देखो, यहाँ पे दो मोशन हो रहे हैं, ठीक है। पहला पार्ट है नीचे से वो ऊपर तक गया एक पार्ट, फिर सेकंड पार्ट है वो ऊपर से नीचे तक आया, ठीक है। जब आपने उसको नीचे से ऊपर फेंका तब वो free fall नहीं था, लेकिन जब वो वहां पे पहुंचा ऊपर फिर रुक के नीचे गिरने लगा, वो एक free fall मोशन था, क्योंकि यहां पे वो जीरो से शुरू होकर नीचे गिरने लगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है। तो दो पार्ट्स में इसको सॉल्व करेंगे। उसने पूछा है इनिशियल velocity क्या, मतलब पहले पार्ट का क्वेश्चन है जब उसने स्टार्ट किया बॉल फेंकना। How much total time will it take to come down, total, ठीक है, ऊपर गया फिर नीचे आया, कितना लगेगा time. Assume g equal to 10, फिर से बहुत अच्छा काम किया इन्होंने, g का वैल्यू 10 दिया है, कैलकुलेशन काफी सिंपल हो जाएंगे, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हम इसको दो पार्ट्स में स्प्लिट करेंगे, अपवर्ड मोशन जब नीचे से ऊपर गया और डाउनवर्ड मोशन जब ऊपर से नीचे आया। ओके, इसमें डायरेक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो पैराग्राफ मैंने आपको बोला था ना यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्शन हमको समझना है। पढ़ के कंफ्यूजिंग लगेगा, क्वेश्चन में सॉल्व कराऊंगा फिर मैं आपको पढ़ के बताऊंगा कि क्या है, आप खुद समझ जाएंगे, बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो चलो अब ये क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं। तो यहाँ पे upward motion of the ball, ball यहां से ऊपर फेंका, आपको tennis ball बनाने की कोई जरूरत नहीं है, खाली बॉल बनाओगे तो भी चलेगा, नहीं बनाओगे तो भी चलेगा, बट डायग्राम बनाना चाहिए। हमको सिर्फ ये पता है कि जब वो ऊपर जाएगा, यहां पहुंचेगा, तब उसकी फाइनल velocity वहां पे ये पोजीशन पे क्या होगी, जीरो। याद रखना है बच्चों, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि यहाँ पे वो खड़े रह के अपने दोस्तों से चैट करेगा, टाइम पास करेगा, फोटो खींचेगा, नहीं। वो यहाँ से ऊपर जाएगा, एक थोड़े टाइम के लिए वहां पे रुकेगा और वापस नीचे आ जाएगा, राइट। आप बॉल फेंक के देखो ऊपर, आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो वो यहाँ से नीचे आएगा, हम खाली ऊपर वाला पार्ट कवर कर रहे हैं। यहां से फेंका, जोर से फेंका, धीरे स्लो हुआ, स्लो हुआ, स्लो हुआ, स्लो हुआ, ब्रेक लगते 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 यहाँ पे जाके उसकी स्पीड जीरो हो गई। तो यहाँ पे जो उसकी स्पीड है v, वो क्या है, zero metre per second. Start कौन से स्पीड से किया वो नहीं पता, यू नहीं पता। डिस्टेंस क्या बोला उसने कि यहाँ नीचे से ऊपर तक उसने डिस्टेंस ट्रैवल किया 4.05 मीटर्स का। अब आता है मेन सवाल एक्सेलरेशन का। एक्सेलरेशन क्या है यहाँ पे? जैसे ही आपने आपके हाथ से ये बॉल छोड़ा और वो ऊपर जाने लगा, क्या होता है, उसके ऊपर acceleration due to gravity act करता है, ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करता है, और ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा चीजों को नीचे खींचता है। ये बॉल स्पेस में क्यों नहीं चला जा रहा, एकदम ऊंचे जाते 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 एकदम स्टैचू ऑफ यूनिटी के ऊपर चला जाएगा, फिर स्काई में चला जाएगा, क्यों नहीं जाता? बिकॉज वो बॉल पे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, कौन से डायरेक्शन में, नीचे। इसीलिए यहां पे अगर मैं इसकी इनिशियल velocity जो ऊपर के डायरेक्शन में उसको पॉजिटिव लूंगा ना, तो मुझे जो एक्सेलरेशन है जी, वो नीचे के डायरेक्शन में मुझे उसको नेगेटिव लेना पड़ेगा, क्योंकि ये सारे वेक्टर्स हैं। वेक्टर्स में आपको पता है मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों इंपॉर्टेंट है, खाली वैल्यू इंपॉर्टेंट नहीं है। सिर्फ 4.05 मीटर्स लिखना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो पॉजिटिव है नेगेटिव है, उसका डायरेक्शन कौन सी साइड है, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट सब देना इंपॉर्टेंट है। तो ये वाले केस में सिर्फ ऊपर है और नीचे है, दो ही डायरेक्शन है, करेक्ट। लेफ्ट राइट में तो हम tennis ball नहीं फेंक रहे ना, तो अगर मैंने ऊपर को पॉजिटिव लिया तो नीचे को मुझे नेगेटिव लेना पड़ेगा, ठीक है। जैसे वो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में होता है, यहाँ पे अगर पॉजिटिव है तो यहाँ पे नेगेटिव होता है। अगर कोई प्रॉब्लम में ऐसे लेफ्ट राइट वाला प्रॉब्लम हुआ, अगर मैंने राइट साइड पॉजिटिव लिया तो लेफ्ट साइड क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, ठीक है। तो ये बॉल जो इनिशियल पोजीशन के ऊपर जा रहा है वहां पे हम पॉजिटिव साइन ले रहे हैं, नीचे हम माइनस साइन ले रहे हैं, इसीलिए जी यहाँ पे माइनस आता है बिकॉज जी उल्टे डायरेक्शन में है। जब हम डाउनवर्ड करेंगे तब आपको समझेगा कि जी की वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो ये हम अभी कर रहे हैं अपवर्ड वाला पार्ट। इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट देखो, फाइनल velocity जीरो, डिस्टेंस कितना है 4.05 मीटर्स और एक्सेलरेशन है minus ten metres per second square. तो हम सॉल्व करते हैं पहले अपवर्ड मोशन। क्या फाइंड करना है हमको यहाँ पे, उसकी इनिशियल velocity, यहाँ पे u क्या थी, क्या हमको v पता है? यस। हमको a पता है, हमको s पता है, s v a, ये तीन चीज पता है। कौन सा इक्वेशन है जिसमें हमको u मिल सकता है? ये चारों चीज होनी चाहिए, s v a u। देखो पहला वाला नहीं यूज करते because v equal to u plus a t में टाइम आता है, हमारे पास नहीं है टाइम।
S equal to U T plus, आगे लिखो ही मत, टी आता है, नहीं है हमारे पास time. V square equal to U square plus two A S, Newton का तीसरा, देखो यहाँ पे वी है, हाँ है, यू है, फाइंड करना है, ए है, हाँ है, एस है, हाँ है, सब कुछ है। तो हम लोग तीसरा इक्वेशन यूज करेंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग using Newton third equation of motion, क्या है, v square equal to U square plus two A S. Value substitute करेंगे, वी क्या है, जीरो, तो मैं बोलूंगा therefore zero square equal to U क्या है नहीं पता, तो इक्वल टू यू स्क्वायर ऐसे लिख दिया, प्लस टू इंटू ए क्या है माइनस टेन, तो ब्रैकेट बनाएंगे उसके अंदर माइनस टेन लिखेंगे। एस क्या है फोर पॉइंट जीरो फाइव, तो एस ब्रैकेट के बाहर लिखेंगे फोर पॉइंट जीरो फाइव। ये टेन से मल्टीप्लाई करना बहुत ईजी है, तो पहले हम टू को इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं फोर पॉइंट जीरो फाइव को, ठीक है। देखो यहाँ पे प्लस इंटू माइनस, यहाँ पे माइनस आने वाला है हमको पता है, तो two into four point zero five पहले मैं करके देखता हूँ। यहाँ पे फोर पॉइंट जीरो फाइव को टू से किया तो मुझे आया एट पॉइंट वन जीरो, ठीक है। ये रफ वर्क है इसलिए मैंने पिंक में सर्कल किया, इरेज कर दूंगा बिकॉज यहाँ पे राइट साइड में मेरे पास जगह नहीं है। तो ये जीरो तो जीरो ही रहेगा, जीरो का स्क्वायर जीरो होता है, यू स्क्वायर तो यू स्क्वायर ही रहेगा, पता ही नहीं है क्या है। ये two into four point zero five eight point one zero है, ठीक है। ये प्लस इंटू माइनस मुझे पता है माइनस आने वाला है यहाँ पे, करेक्ट। टेन को मैं इससे मल्टीप्लाई करूं तो क्या होगा, इंटू टेन किया तो ये डेसिमल एक पॉइंट आगे शिफ्ट हो जाएगा, क्या बन जाएगा, ये डेसिमल इधर शिफ्ट हो गया तो बन जाएगा eighty one point zero. What is eighty one point zero? Eighty one, correct. तो ये हो जाएगा हमारा एटी वन, ठीक है। फोर पॉइंट जीरो फाइव को टू से किया, फिर जो हमको आया उसको टेन से किया, ये प्लस और माइनस माइनस हो गया, माइनस का ध्यान हमने रख लिया। अब ये यू स्क्वायर तो ऐसे ही रहेगा, ये माइनस एटी वन को मैं उस तरफ भेजूंगा तो प्लस एटी वन हो जाएगा, करेक्ट। तो ऐसे लिख दूंगा यू स्क्वायर इधर, ये माइनस एटी वन को उधर भेज दो, प्लस एटी वन हो गया। अब अगर मुझे यू की वैल्यू चाहिए तो दोनों तरफ छतरी, यहाँ पे छतरी के साथ स्क्वायर कैंसिल, तो बचेगा सिर्फ यू, और एटी वन का स्क्वायर रूट आता है नाइन, क्योंकि नाइन नाइन जार एटी वन होता है ना, तो मैं लिख सकता हूं u equal to nine. Units क्या आएगा, metre per second, because velocity है, तो हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा the initial velocity of the ball is nine metres per second. मतलब आपने यहां से बॉल फेंका, आप अगर नाइन मीटर्स पर सेकेंड से फेंकते हैं तो वो बॉल फोर पॉइंट जीरो फाइव मीटर की हाइट तक जाएगा, ठीक है, और वहां से वो नीचे गिरना शुरू करेगा। डन। बहुत ऊपर नहीं जाएगा क्योंकि Gravity उसको नीचे खींच रही है। आ गया समझ में? ये हो गया अपना अपवर्ड मोशन। अभी नेक्स्ट पार्ट है डाउनवर्ड मोशन। बॉल यहां पे जाके रुक थोड़ी ना गया है, अब वो नीचे गिरेगा। उसके बारे में भी सवाल पूछे, क्या सवाल है उसमें पूछा है how much total time will it take to come down. ऊपर गया और फिर नीचे आया, उसमें उसको टोटल कितना टाइम लगेगा ये हमको निकालना है। टी याद रखना, एक पार्ट का नहीं, अपवर्ड का टाइम प्लस डाउनवर्ड का टाइम, दोनों मिला के टोटल टाइम, ठीक है। ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, टोटल टाइम। तो अब हम देख रहे हैं डाउनवर्ड मोशन, बॉल ऊपर से नीचे आके गिर रहा है।
सबसे पहले यहाँ पे हम डील करेंगे Gravity के साथ। Gravity बॉल को कहाँ खींच रही है? नीचे खींच रही है। बॉल कहाँ पे आ रहा है? बॉल भी नीचे ही आ रहा है। पहले केस में बॉल ऊपर जा रहा था लेकिन Gravity उसको नीचे खींच रही थी, ऑपोजिट डायरेक्शन था। यहाँ पे बॉल भी नीचे गिर रहा है, Gravity भी उसको नीचे ही खींच रही है। तो इसकी जो velocity है वो कौन से डायरेक्शन में, स्पीड कहाँ पे है? इस डायरेक्शन में नीचे, और Gravity भी नीचे के डायरेक्शन में, तो दोनों सेम डायरेक्शन में, तो दोनों की सेम साइन होगी। ठीक है, तो आप g को यहाँ पे ले सकते हैं 10, पॉजिटिव ले सकते हैं क्योंकि velocity और g दोनों सेम डायरेक्शन में। आया समझ में? पक्का? पहले वाले केस में ऑपोजिट डायरेक्शन था, यहाँ पे सेम डायरेक्शन है, डिफरेंस है। यहाँ पे देख लो, पहले बॉल इस तरफ स्पीड जा रही थी, अब और g नीचे उसको खींच रहा था। ये वाले केस में बॉल भी नीचे जा रही है, g भी उसको नीचे ही खींच रहा है। ठीक है, इस केस में हम लोग को टाइम फाइंड करना है कि ऊपर से नीचे तक कितना टाइम लगा। हम सिर्फ नीचे वाला टाइम फाइंड कर लेते हैं, उसको टी ले लेंगे। ठीक है, तो लेट से उसको टी सेकेंड्स लगते हैं। इनिशियल velocity free fall है, बॉल ऊपर पहुंची, सेल्फी खींची क्या? नहीं, ऊपर एक माइक्रो सेकेंड थोड़े से टाइम के लिए वहां पे थी और सीधा नीचे गिरना शुरू हुई, तो जीरो से शुरू हुई, तो initial velocity of the ball is zero. U क्या आ गया? Zero metres per second. Ball कितनी हाइट तक गया था? 4.05 मीटर, तो नीचे भी 4.05 मीटर ही आएगा ना, ऐसे थोड़ी ना कि खड्डा खोद के अंदर घुस जाएगा। तो कितना हाइट है रीचिंग द ground तक? 4.05 मीटर्स। खड्डा खोद के अंदर घुस सकता है, पर उसने बोला ground तक बताओ भाई, उसके आगे इमेजिनेशन मत लगाओ। Velocity and acceleration are in the same direction, तो क्या आएगा acceleration? 10 metres per second square होना चाहिए ये। ठीक है, लास्ट में यहाँ पे स्क्वायर डाल दूंगा मैं, ये मिस्टेक मत करना, यहाँ पे स्क्वायर डाल देना, मेरे में टाइपिंग में इश्यू हुआ है। ओके, तो अब ये आ गया। मुझे चाहिए क्या? मुझे टाइम चाहिए। मेरे पास u है, मेरे पास s है, मेरे पास a है और मुझे चाहिए टाइम। कौन सा ऐसा इक्वेशन ये सब देता है मुझे? सेकेंड वाला ना, s equal to U T plus half A T square. देखो s है, फिर a है, हमको टाइम निकालना है और u हमको दिया हुआ है, सब कुछ आ जा रहा है इसमें। तो हम लोग यूज करेंगे न्यूटन का सेकेंड लॉ। ठीक है, second equation of motion, second law नहीं। तो यहाँ पे पहले इंपॉर्टेंट चीजें हाईलाइट कर देता हूं, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। अब न्यूटन के सेकेंड इक्वेशन से मैं बोल सकता हूं कि S equal to U T plus half T square. S क्या है? 4.05 मीटर, तो लिख दिया। U क्या है? 0, तो उसकी जगह लिख दिया 0 इंटू टी क्या है नहीं पता, हमको टी ही फाइंड करना है, तो टी आ गया t plus half into a क्या है? ए है 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, ये सेकेंड स्क्वायर है याद रखना, 10। टी का स्क्वायर क्या आएगा? टी हमको नहीं पता, तो टी का स्क्वायर आ जाएगा टी स्क्वायर, करेक्ट। अब यहाँ पे देखो ये टू वन जार और टू फाइव जार होता है, ये तो गया ना, जीरो हो गया ये। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे टी स्क्वायर और ये 5 यहाँ पे मल्टीप्लाई आ रहा है, उसको वहां भेज दूंगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो मुझे क्या मिलेगा? Therefore T square equal to, यहाँ पे सिर्फ टी स्क्वायर बचा, इसके साथ एक 5 था, ठीक है, टू वन जार टू फाइव जार वाला, ये 5 मल्टीप्लाई हो रहा था इसके साथ, उधर जाके वो डिवाइड हो जाएगा, तो 4.05 डिवाइड बाय 5।
इसको सॉल्व करेंगे, क्या आएगा बताओ? डेसिमल आ जा रहा है तो यहाँ पे फाइव वन जार और ये zero point five eight jar forty, five one jar five, तो मुझे मिलेगा T square equal to zero point eight one. तो टी स्क्वायर ऐसा आ गया, यहाँ पे आ गया zero point eight one. Division करके चेक कर लो, फोर पॉइंट जीरो फाइव से डिवाइड करोगे, फोर पॉइंट जीरो फाइव को फाइव से डिवाइड करोगे तो यही आएगा, है ना। देख लो ना यार, four point zero five, five से डिवाइड किया, फाइव जीरो जार जीरो, because four zero छोटा है ना फाइव से, तो ये बचा फोर डेसिमल जीरो, तो यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा फाइव एट जार फोर्टी माइनस जीरो, ये फाइव नीचे आएगा, फाइव वन जार फाइव, रिमाइंडर जीरो हो गया, ऊपर आ गया पॉइंट एट वन। ठीक है, अब पॉइंट एट वन अगर टी स्क्वायर है, मुझे टी फाइंड करना है तो दोनों तरफ छतरी ले लेंगे, यहाँ पे स्क्वायर के साथ छतरी कैंसिल, टी बचा। पॉइंट एट वन का स्क्वायर रूट क्या आएगा, नाइन का स्क्वायर करेंगे तो एटी वन आता है ना। पॉइंट एट वन में देखो डेसिमल के बाद दो डिजिट है, तो अगर point nine into point nine करूंगा तो मुझे एटी वन आएगा, डेसिमल के बाद एक दो, तो डेसिमल के बाद दो, पॉइंट एट वन आता है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि भाई T equal to square root of point eight one which will come to, देखो यहाँ पे point nine into point nine करूंगा तो पॉइंट एट वन आता है, मतलब पॉइंट एट वन का स्क्वायर रूट आएगा पॉइंट नाइन सेकेंड्स, सेकेंड्स क्योंकि टाइम आया समझ में। तो ये रफ वर्क करके बताया मैंने, तो मुझे टाइम मिल गया कि भाई बॉल नीचे से ऊपर जा रही थी, नहीं ऊपर से नीचे आ रही थी तब पॉइंट नाइन सेकेंड लगे। यार सेम डिस्टेंस कवर हो रहा है, Gravity भी सेम है, तो जब वो ऊपर से नीचे जाएगी तब भी उसको सेम टाइम लगेगा। कितना लगेगा? पॉइंट नाइन सेकेंड्स। आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस वगैरह कुछ कंसिडर ही नहीं करना। तो टोटल टाइम कितना हुआ, ऊपर से नीचे आने में पॉइंट नाइन सेकेंड्स और सेम टाइम नीचे से ऊपर जाने में भी लगा होगा point nine seconds. So total point nine plus point nine कर लो या फिर पॉइंट नाइन इंटू टू कर लो तो आपको मिल जाएगा, वो भी मैं करके बता दूंगा। ठीक है, तो फाइनल आंसर क्या लिखूंगा कि पॉइंट नाइन इंटू टू करके जो आता है वन पॉइंट एट, देखो यहाँ पे, तो टोटल टाइम उसको लगेगा one point eight seconds. The ball will take point nine seconds to reach the ground, it will take the same time to go up. Thus the total time taken is 2 into point nine which is one point eight seconds. खत्म। आया समझ में? ये सब रफ वर्क है तो अलग से रफ वर्क लिख देना वहां पे। ये अपना पूरा सोल्यूशन एक बार पार्ट बाय पार्ट देख लो। यह है फर्स्ट पार्ट। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ये जी ए के नेगेटिव क्यों आया, दोनों का डायरेक्शन देखो, एक ऊपर है एक नीचे, velocity और एक्सेलरेशन दोनों अपोजिट डायरेक्शंस में। तो ये फर्स्ट पार्ट हमने अपवर्ड मोशन सॉल्व कर लिया, कर लिया कॉपी, पॉज करके करो। और ये है उसका सेकंड पार्ट, इसमें थोड़ा और नीचे जाना पड़ेगा, देख लो अच्छे से क्या क्या लिखा है, कर लिया। देखो ये उसका पूरा है सेकंड का, चाहिए तो ऐसे कॉपी कर सकते हो। डन। ये है पूरा सोल्यूशन, बहुत मेहनत से लिखा है, अच्छे से डायग्राम बनाया ताकि आपको समझ में आए, कॉपी कर लेना।
ठीक है, तो हमारे ये दोनों प्रॉब्लम्स खत्म हो गए। यहाँ पे यूज योर ब्रेन पावर में दिया है, according to Newton's law of gravitation, Earth's gravitational force is higher on an object of larger mass. Yes, पता ही है ना हमको, मास बढ़ेगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा होगा। Why doesn't that object fall down with higher velocity as compared to an object with lower mass? अगर 50 किलो का बॉल है और ये 5 किलो का बॉल है, दोनों बॉल ही है, ठीक है, फेदर से मत कंपेयर करना, तो दोनों जब नीचे गिरेंगे तो ये जल्दी गिरना चाहिए, ये स्लो गिरना चाहिए। ऐसा क्यों हो रहा है कि दोनों सेम टाइम पे गिर रहे हैं? ठीक है, क्यों नहीं हो रहा बताओ मुझे, दोनों सेम टाइम पे क्यों गिर रहे हैं? बिकॉज डिपेंडेंस किस पे है? इसके पहले वाला पेज किया था, याद है ना? यहाँ पे पेज 11 पे देख लो, the value of g is the same for all objects at a given place on earth, तो उसको फर्क नहीं पड़ता। मैंने बताया था कि फेदर होगा तो फर्क पड़ेगा, ये आपने वीडियो देखा ना, फेदर होगा तो फर्क पड़ता है, वैक्यूम में तो उस पर भी फर्क नहीं पड़ता। तो जी की वैल्यू जो है वो डिपेंडेंट ही नहीं है मास के ऊपर, तो क्या फर्क पड़ता है, उस पर एक्सेलरेशन तो जी ही लग रहा है। तो हैवी बॉल हो कि थोड़ी लाइट बॉल हो, दोनों सेम टाइम पे गिरेगी। प्रॉपर्टीज दोनों की सेम होनी चाहिए। बॉल को पेपर से मत कंपेयर करना, पेपर स्लो गिरेगा बिकॉज अर्थ पे हमारे एयर एटमॉस्फेयर है, उसको एयर रेजिस्टेंस मिलेगा तो पेपर धीरे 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 आएगा, पर बॉल तो जल्दी से आ जाएगा। इसलिए बॉल से बॉल कंपेयर करो, 50 किलो की बॉल 5 किलो की बॉल फेंको ऊपर से, दोनों सेम टाइम पे गिरेगी, ठीक है, फर्क नहीं पड़ता। इस पे भले ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा लगे, एक्सेलरेशन दोनों का सेम आएगा, ठीक है। तो ये ब्रेन पावर वाला क्वेश्चन भी यहाँ पे सॉल्व हो गया। डन, आया समझ में? तो ये पैराग्राफ जो मैंने छोड़ा था यहाँ पे, अब देख लो। For calculating the motion of an object thrown upwards, acceleration is negative. अभी हमने एग्जांपल में देखा, क्यों? Because in a direction opposite to the velocity and is taken to be minus g. Ball ऊपर फेंका और g उसको नीचे खींच रहा है, तो अगर velocity ऊपर पॉजिटिवली तो g नीचे नेगेटिव आएगा। आपको पता है, आपको अगर उल्टा बनना है ना तो आप ऊपर नेगेटिव ले लो और नीचे पॉजिटिव ले लो, ऐसा भी कर सकते हो, लेकिन सारी साइंस चेंज हो जाएगी। जो डिस्टेंस एस 4.05 मीटर ऊपर कवर हो रहा था वो हमने पॉजिटिव लिया था, उसको नेगेटिव लेना पड़ेगा। जो इनिशियल velocity u हमने ऊपर पॉजिटिव ली थी उसको नेगेटिव u लेनी पड़ेगी। नीचे g हम पॉजिटिव 10 ले सकते हैं, मत, मत करो ऐसा, क्यों? बिकॉज कंफ्यूजन होगा टीचर को भी आपको भी, आंसर सेम आएगा, बट जनरली हम लोग नीचे नेगेटिव लेते हैं। तो अगर velocity ऊपर है और g नीचे है तो g को हम नेगेटिव लेंगे, ऊपर वाले को पॉजिटिव ले लेंगे, ठीक है। The magnitude of g is the same, but the velocity of the object decreases because of this negative acceleration. Ball नीचे से फेंका, बहुत तेजी से गया, लेकिन ऊपर धीरे धीरे जाते जाते ब्रेक क्यों लग रहा है? बिकॉज g नेगेटिव है, एक्सेलरेशन नेगेटिव है, उसको रोक रहा है, ब्रेक मार रहा है। आप जब गाड़ी चला रहे हो, साइकिल चला रहे हो, ब्रेक मारते हो तो ब्रेक एक नेगेटिव एक्सेलरेशन होता है, तो ही तो साइकिल रुकती है ना, नहीं तो गिर जाओगे।
The moon and the artificial satellites are moving only under the influence of the gravitational field of the earth, thus they are in free fall. ये तो अलग ही पैराग्राफ है, ये मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। ऊपर तो एटमॉस्फेयर है नहीं, तो मून और आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स हमेशा Free Fall में होती है। गिरती क्यों नहीं है? बिकॉज वो एक velocity से घूम रही है, इसलिए वो नहीं गिरती, ठीक है। समझ में आ गया पैराग्राफ? नहीं समझ में आया तो ये सेकंड वाले का एक्सप्लेनेशन देखो, इसमें मैंने डिटेल में समझाया, ठीक है। आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। हम लोगों ने इसमें ये Free Fall वाला पूरा पेज किया एंड ये दो एग्जाम्पल्स बहुत ही ज्यादा डिटेल में और ब्रेन पावर भी कर लिया, ठीक है। खत्म करते हैं आज का लेक्चर यहीं पे। अगर लेक्चर पसंद आया तो लाइक जरूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, टेलीग्राम सब जगह शेयर करें ताकि उनको भी ये समझ में आए और चैनल को सपोर्ट मिले। चैनल को जितना सपोर्ट मिलेगा मुझे उतना मोटिवेशन आएगा आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस बनाने में। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब पर क्लिक कर लीजिए, बाजू में बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी हूँ, आईडी आपके स्क्रीन पे विजिबल है, डिस्क्रिप्शन में भी है। वहां पे मैं बच्चों के साथ इंटरेक्ट करता हूँ, मैसेजेस पे आंसर भी देता हूँ। सारे आंसर्स देना थोड़ा डिफिकल्ट है, मुझे बहुत मैसेजेस आते हैं, लेकिन मैं काफ़ी मैसेजेस पढ़ता हूँ और अगर इंपॉर्टेंट है तो मैं आंसर भी देता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.